आज द प्रिंट में बोइंग इंडिया के प्रेसिडेंट सलिल गुप्ता के द्वारा लिए गए एक इंटरव्यू को पब्लिश करा गया है, जिसमें उनके द्वारा भारत के एविएशन सेक्टर में बोइंग के एयरक्राफ्ट की इंडक्शन और ऑपरेशनल नंबर्स के बारे में बात करते हुए यह कहा गया कि प्रेजेंट टाइम में इंडिया के द्वारा टोटल 62 बोइंग एयरक्राफ्ट्स को ऑपरेट किया जा रहा है, जिसमें P eight I reconnaissance aircraft, C seventeen Globemasters, Chinook heavy lift helicopter के साथ अपाचे अटैक हेलीकॉप्टर शामिल है। और सलिल गुप्ता की तरफ से यह बताया गया कि आने वाले 20 सालों में इंडिया के द्वारा करीब 2000 एयरक्राफ्ट को डिफेंस और एविएशन सेक्टर में इंडक्ट करा जाएगा, जो कि बोइंग के लिए इंडिया के एविएशन मार्केट में एक बड़ा शेयर अचीव करने की एक बहुत ही बड़ी अपॉर्चुनिटी है, क्योंकि जहां 5 साल पहले बोइंग के द्वारा इंडिया को केवल 250 मिलियन यूएस डॉलर के सिस्टम्स को सप्लाई करा जाता था, वह नंबर प्रेजेंट टाइम में बढ़कर 1 बिलियन यूएस डॉलर तक पहुंच गया है। और अभी इंडियन एयरफोर्स और इंडियन नेवी के द्वारा करीब 170 फाइटर जेट्स को इंडक्ट करा जाएगा, जो कि बोइंग के लिए एक बहुत ही बड़ी अपॉर्चुनिटी है, क्योंकि जहां एक और F A eighteen super Hornet Indian Navy के लिए पेश करा गया है, वहीं इंडियन एयरफोर्स के लिए भी F A eighteen super Hornet block 3 के साथ F fifteen E X fighter jet को बोइंग कंपनी के द्वारा M M R C A deal के अंदर पेश करा गया है, जो कि इंडियन एयरफोर्स के लिए बिल्कुल ही नई कैटेगरी का फाइटर जेट है। और बोइंग की तरफ से यह भी बताया गया है कि अगर यह fighter jet Indian air force या फिर इंडियन नेवी के द्वारा चूज करे जाते हैं तो इसमें कई सारे इंडिया स्पेसिफिक अपग्रेड करे जाएंगे। वहीं इंडियन एयरफोर्स के द्वारा जो मिड एयर रिफ्यूलर्स को भी परचेज करने का प्रोग्राम है, उसमें भी बोइंग का K C forty six mid air refueller participate कर रहा है, जिसके पास Airbus 330 multi role tanker transport aircraft की कंपैरिजन में साइज में छोटे होने की वजह से ज्यादा एडवांटेज है। और अटैक हेलीकॉप्टर्स पर बात करते हुए सलिल गुप्ता का यह कहना था कि फिलहाल तो प्रेजेंट टाइम में इंडियन एयरफोर्स और इंडियन आर्मी को अटैक हेलीकॉप्टर्स की कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि इंडिया की तीनों कमांड्स को लगभग 39 अटैक हेलीकॉप्टर्स की जरूरत होगी, ताकि हर एक थिएटर कमांड के पास कम से कम 13 अटैक हेलीकॉप्टर्स मौजूद रहें। फिलहाल तो अभी इंडियन एयरफोर्स के द्वारा करीब 22 अपाचे अटैक हेलीकॉप्टर और इंडियन आर्मी के द्वारा भी 6 अपाचे अटैक हेलीकॉप्टर्स का ऑर्डर दिया गया है, जो कि नंबर्स में केवल 28 होते हैं, लेकिन प्रेजेंट टाइम में इंडिया के द्वारा रशियन एम आई ट्वेंटी सिक्स और लाइट कॉम्बैट हेलीकॉप्टर के साथ रुद्र अटैक हेलीकॉप्टर का भी यूज करा जा रहा है। और जब ये फुल नंबर्स में इंडक्ट हो जाएंगे तो अटैक हेलीकॉप्टर्स का जो नंबर है वह इंडियन आर्मी और इंडियन एयरफोर्स की रिक्वायरमेंट से काफी ज्यादा हो जाएगा। लाइट कॉम्बैट हेलीकॉप्टर पर बात करते हुए सलिल गुप्ता ने यह बताया कि light combat helicopter Apache attack helicopter की कंपैरिजन में बिल्कुल ही अलग कैटेगरी का अटैक हेलीकॉप्टर है और दोनों ही हेलीकॉप्टर्स को अलग-अलग रोल्स के लिए डिजाइन और डेवलप करा गया है और हम इन दोनों का कंपैरिजन नहीं कर सकते हैं। फिलहाल तो बोइंग कंपनी की तरफ से Indian Aviation Market में एक बड़ा शेयर गेन करने के लिए काफी ज्यादा प्रिपरेशन करी गई है। बाकी फ्यूचर में बोइंग के ये जो प्लान है वे कितने सक्सेसफुल होते हैं यह देखना काफी ज्यादा दिलचस्प होने वाला है।